हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको हलवाई स्टाइल बादाम मिल्क शेक बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप बादाम शेक बनाएंगे ना, बहुत ही टेस्टी बनेगा और इसको आप ना दो से तीन दिन स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो लीटर दूध लिया है। ये फुल फैट दूध का मैंने यूज़ किया है। अगर आप लो फैट में बनाना चाहते हैं तो लो फैट में भी बना सकते हैं। एक आपने मोटी सी कढ़ाई या पतीला लेना है, थोड़ा सा उसमें पानी ऐड कीजिए। पानी डालने से क्या होता है, दूध को गर्म करते हैं तो दूध ना कढ़ाई के नीचे चिपकता नहीं है। फिर आपने कढ़ाई में दूध ऐड कर देना है और गैस की फ्लेम हाई कर दीजिए ताकि जल्दी से यहाँ पे बॉयल आ जाए और बीच बीच में आपने दूध में पलटा चलाते रहना है। तो क्या देखिए यहाँ पे दूध में बॉयल आना शुरू हो चुका है और कई बार क्या होता है ना, दूध में एकदम से बॉयल आ जाता है, दूध कढ़ाई के बाहर निकलना शुरू हो जाता है। तो एक गिलास पानी का रखिए जब भी आप दूध को गर्म करते हैं। जैसे कभी भी ऐसा हो कि दूध कढ़ाई से बाहर आना शुरू हो जाए, थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। थोड़ा सा ठंडा पानी डालने से दूध कढ़ाई के बाहर नहीं आएगा। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम कर देनी है। कम से कम बारह से पंद्रह मिनट तक आप इसको ना मीडियम फ्लेम में पकने दीजिए ताकि दूध पकने के बाद थोड़ा थिक हो जाए और थिक हो जाएगा तो एक अच्छा टेस्ट आएगा, हमारा जो बादाम मिल्क शेक बन के तैयार होगा। और इसमें से आपने ना थोड़ा सा दूध निकाल के रख लेना है। इसके साथ हम ना बादाम को ग्राइंड करेंगे। तो देखिए दूध को मैंने साइड में रख लिया है और अब आपने ना पचास ग्राम बादाम लेने हैं और इनको ना गर्म पानी में भिगो के रख दीजिए। टाइम है तो ओवरनाइट भिगो के भी रख सकते हैं। गर्म पानी में भिगोएंगे इनका जो छिलका ईजिली निकल जाता है। आधे घंटे तक गर्म पानी में भिगो के रखना आपने इनको, ठीक है। ये देखिए आसानी से छिलका निकल रहा है। सारे बादाम का छिलका मैंने निकाल लिया है और इनको आपने मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल देना है। इसके साथ में थोड़ा सा इसमें ना दूध ऐड कीजिए। तो थोड़ा ही दूध डालना आपने इसमें और दूध के साथ आपने इनको ना ग्राइंड कर लेना है। एकदम फाइन आपने इनका ना पेस्ट बना लेना है। ये देखिए बादाम का पेस्ट जो बनके तैयार हो चुका है। थोड़ा सा दूध बच गया है, इसमें आपने ना कस्टर्ड पाउडर ऐड करना है। तो मैं वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर इसमें ऐड कर रहा हूँ। इससे अच्छा टेस्ट भी आएगा और अच्छी थिकनेस भी आएगी। हमारा जो बादाम शेक बनके तैयार होगा। तो एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड किए। अच्छी तरह से इसको ना मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पे दूध को पकाते हुए देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और दूध जो है पकने के बाद यहाँ पे आधा हो चुका है। इसमें अच्छी मलाई भी आ चुकी है। अब आपने इसमें जो बादाम पीस के रखे होंगे ना वो ऐड कर देने हैं और बादाम को अच्छी तरह से दूध के साथ मिक्स कर दीजिए और थोड़ी देर आपने बादाम को भी दूध के साथ यहाँ पे पका लेना है। और इसके जो आपने कस्टर्ड पाउडर घोल के रखा होगा दूध में वो भी इसमें ऐड करना है। जब आप इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे ना तो ओके देखिए अच्छी तरह से दूध को चलाते जाइए और थोड़ा-थोड़ा इस तरह से कस्टर्ड पाउडर इसमें ऐड करते जाइए। एक बार में सारा कस्टर्ड पाउडर आपने ऐड नहीं करना है, नहीं तो कई बार इसके ना लम्स बन जाते हैं। तो इस तरह से देखिए थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करते जाइए। अगर आपको लगता है आपका शेक जो है थोड़ा पतला हो रहा है तो थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर और मिल्क के साथ घोल के ऐड कर सकते हैं, बट इतना आप कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे ना तो अच्छी थिकनेस आ जाएगी। और इसके बाद आपने इसमें चीनी ऐड करनी है। तो चार बड़े चम्मच मैंने इसमें चीनी के ऐड कर दिए हैं। चीनी को भी अच्छी तरह से आपने ना मिक्स कर लेना है। और इसके साथ में थोड़ा सा आपके पास केसर है, केसर डाल दीजिए। केसर से बादाम शेक में एक अच्छा कलर आ जाएगा। तो केसर को भी अच्छी तरह से आपने ना मिक्स कर लेना है। जब आप इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड कर देंगे गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू लो रखनी है, तेज़ गैस में नहीं पकाना है। अच्छे फ्लेवर के लिए मैंने थोड़ा सा इसमें इलायची पाउडर ऐड किया है और थोड़ा सा हम इसमें बादाम और पिस्ता का पाउडर ऐड करेंगे। तो पाँच से छः आपने बादाम लेने हैं, पाँच से छः पिस्ता ले लीजिए, उनको पीस के आप इसमें डाल दीजिए। अगर पिस्ता नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, गैस की फ्लेम मीडियम रखिए। तीन से चार मिनट तक आप इसको पकने दीजिए। देखिए पूरे बीस मिनट तक मैंने पकाया शुरू से लेकर लास्ट तक बादाम शेक को, और अच्छी तरह से इसमें एक अच्छी थिकनेस भी आ चुकी है। साइडों में जो मलाई आपको दिख रही है, इसको आपने पलटी से निकाल लेना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब मैंने गैस की फ्लेम ना बंद कर दी है और बादाम शेक को आपने ना ठंडा होने देना है यहाँ पे। तो बादाम मिल्क को आपने एक बाउल में निकाल लेना है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। इसी कढ़ाई में रखेंगे तो कढ़ाई गर्म रहेगी तो इसको ठंडा होने में टाइम लगेगा और जल्दी ठंडा करना है। एक बर्तन में ना पानी रखिए, उसमें थोड़ी सी बर्फ़ ऐड कीजिए और इस बादाम मिल्क को ना आपने इस तरह से देखिए बर्फ़ के ऊपर रख देना है। इससे क्या होगा, हमारा बादाम मिल्क जो है ना वो जल्दी ठंडा हो जाएगा। और बीच बीच में आपने इसको लेडल से इस तरह से देखिए ना चलाते रहना है ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। जैसे ठंडा हो जाएगा इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिएगा और जैसे बिल्कुल ठंडा हो जाएगा इसके बाद आप इसको ना सर्व कर सकते हैं और लास्ट में गार्निशिंग में थोड़ा से बादाम और पिस्ता डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर comment जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.